हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो आज मैं आपके लिए बेबी के फेस की मालिश कैसे करते हैं वो वीडियो लेकर आई हूँ। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैं जिस तरीके से बेबी के फेस की मालिश करती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिगनर्स के लिए तो ये बहुत ही बढ़िया वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही baby care से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बेबी के फेस की मालिश। तो मैं जिस तरीके से बेबी के फेस की मालिश करती हूँ वो बहुत ही खुश होता है और उसको बहुत ही अच्छी नींद आती है। तो आप भी इस तरीके से बेबी के फेस की मालिश कर सकते हैं, जिससे आपका बेबी भी हैप्पी हैप्पी रहेगा। बेबी के फेस के लिए मैंने कोकोनट ऑयल लिया है, क्योंकि मैं कोकोनट ऑयल से ही बेबी के फेस की मालिश करती हूँ। तो ये मेरे पास कोकोनट ऑयल है, इसको हाथों पर मैं लगा लूँगी और बेबी के फेस पर लगा दूँगी कोकोनट ऑयल। पहले मैं सरसों का तेल इस्तेमाल करती थी, पर अब थोड़ी गर्मी आना स्टार्ट हो रही है तो मैंने पहले ही कोकोनट ऑयल यूज करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि इसको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है और इसके दाने भी निकल आते हैं। तो कोकोनट ऑयल से इसके दाने नहीं निकलते, तो पूरे फेस पर अच्छी तरीके से तेल को अप्लाई कर लेंगे। ये देखिए पूरे फेस पर मैंने कोकोनट ऑयल लगा दिया है रुद्राक्ष के, और इस तरीके से फेस पर पूरे फेस पर हाथों को ऐसे इस तरीके से करेंगे और फिर फोरहेड की मसाज करेंगे इस तरीके से अंगूठों से, क्योंकि बेबी को लगे नहीं, बिल्कुल हल्के हाथ से मालिश करना है और बेबी भी इंजॉय करे मालिश को। तो इस तरीके से बेबी के फोरहेड की मालिश करनी है। ये देखिए इससे आप बेबी के हेयर भी रिमूव हो जाएंगे, जो फोरहेड पर रहते हैं ना वो रिमूव हो जाएंगे। आपको कोई उपटन लगाने की ज़रूरत नहीं है बेबी के फेस पर। और इस तरीके से नोज की मसाज कर देंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से नोज की मसाज करनी है। इस तरीके से तीन चार बार बेबी की नोज की मालिश करें। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल हल्के थम रखना है बेबी की नोज के पास। और इस तरीके से अगर किसी बेबी की नाक बैठी हुई है तो वो अच्छे से सेप में आ जाएगी। इस तरीके से नोज को उठाना है। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से ही मसाज करनी है बेबी के फेस की। इस तरीके से आंखों पर भी मसाज करें, इससे बेबी को बहुत ही अच्छी नींद आती है और आंखें भी साफ़ हो जाती हैं बेबी की। ये देखिए इस तरीके से बेबी की आंखों पर मसाज करनी है तीन चार बार। अब बेबी के चीक पर मसाज करनी है। बेबी की चीक पर मसाज करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बेबी को चीक पर मसाज करवाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। ये देखिए इस तरीके से बेबी के फोरहेड पर मसाज करनी है और आंखों को हल्का सा प्रेस करना है। ये देखिए इस तरीके से आंखों को प्रेस करते जाना है। अब आती है चिन की बारी, तो चिन पर इस तरीके से मसाज करना है। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से मसाज करना है बेबी के फेस की, जिससे वो इंजॉय करे और अच्छे से मालिश करवाए। ये देखिए इस तरीके से चीक पर मसाज कर देंगे।
ये सारे हेयर रिमूव हो जाएंगे चीक पर हैं या चिन पर। आप न्यू बॉर्न बेबी की मालिश इस तरीके से ही करें। अब चिन की मालिश करेंगे इस तरीके से और हल्के हाथ से प्रेस करते जाना है। बेबी के अपर लिप्स पर भी मसाज करना है और हल्के से पुश करते जाना है अपर लिप्स को, जिससे मसूड़ों में दर्द ना हो बेबी के। और मालिश हमेशा तेल हाथों पर हो तभी करना है। अगर हाथ रफ हो जाए तो वापस से ऑयल ले लें, थोड़ा सा ऑयल और लेकर इस तरीके से चिन की मालिश करें। ये देखिए इस तरीके से मालिश करना है जिससे बच्चे के दांत अंदर की साइड ही निकले। ये देखिए इस तरीके से चीक की मालिश कर देंगे। कम से कम तीन चार बार इस तरीके से करना है हाथों को। और नोज पर भी लास्ट में इस तरीके से नोज की मालिश कर देंगे। जो भी रफ अंदर जमा है डस्ट वगैरह तो वो भी निकल जाएगी बेबी के नोज से। ये देखिए बहुत ही हंसकर मालिश करवाता है ये। और इस तरीके से मैं नेक पर भी मालिश कर देती हूँ इसकी। अगर आपको नहीं आए तो नेक पर मालिश ना ही करें। मैं तो अब आ गई मालिश के बाद इसको एक्सरसाइज करवाने की बारी। तो इस तरीके से मैं इसको एक्सरसाइज करवाती हूँ, इससे इसके हाथ पैरों का पेन रिलीफ हो जाता है और ये अच्छी नींद सो जाता है। तो इस तरीके से मैं एक्सरसाइज करवा देती हूँ इसकी। अगर आपको फुल वीडियो चाहिए मालिश और एक्सरसाइज का तो मेरे चैनल पर पहले ही अपलोड है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक दे दूँगी, तो आप वहां जाकर देख लें। और फुल बॉडी की मसाज और एक्सरसाइज की वीडियो है। और बच्चे को एक्सरसाइज और मसाज करना बहुत ही ज़रूरी रहता है, जिससे उसकी बोन्स मजबूत रहती हैं, मांसपेशियाँ मजबूत रहती हैं और इसकी आंखों की थकान भी दूर हो जाती है। और अच्छे बच्चे को बहुत ही बढ़िया नींद आती है मालिश के बाद। तो ये इसकी मालिश हो चुकी है और उसको नींद भी आ गई, तो मैं इसको कपड़े पहना दूँगी। तो एक डेढ़ घंटे के लिए ये सो जाएगा, फिर उसके बाद ये नहाएगा। तो वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।